पोहे को अगर एक ही तरह से बनाकर और खाकर बोर हो गए हैं तो पोहे से बनाइए क्रिस्पी और कुरकुरे कटलेट, जो कि बहुत ही आसानी से और जल्दी बन जाते हैं। साथ ही इनका टेस्ट बच्चे हों या बड़े, सबको पसंद आता है। साथ ही इन्हें हम बनाने वाले हैं बहुत ही कम ऑयल में, जिससे कि ये हेल्दी भी रहें। तो चलिए देख लेते हैं कटलेट की इस रेसिपी को। poha cutlet बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप पोहा। इसे तीन चार बार पानी से अच्छा वॉश कर लिया है और इसका सारा पानी हमने निकाल दिया है। इसे पाँच से दस मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि पोहा अच्छे से फूल जाए। पोहा अच्छे से फूल गया है। दो आलू को मैंने Microwave में बॉईल कर लिया है। इन्हें हम पोहे में क्रश कर लेंगे। इस तरह से आलू को Microwave में कैसे बॉईल करना है ये मैंने आपको पहले के video में बताया है। बहुत ही आसानी से आप Microwave में आलू को बॉईल कर सकते हैं। इस तरह से हम सारे आलू को पोहे में क्रश कर लेंगे। आलू क्रश हो गए हैं। इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और एक कटोरी मैंने लिया है हरा मटर। इसे भी दो मिनट मैंने Microwave में अच्छे से बॉईल करके ले लिया है। इसे भी हम ऐड कर लेंगे। आधा कप फ्रेंच बीन्स को बारीक कट करके मिक्स करेंगे। साथ में दो हरी मिर्च को भी बारीक काट लिया है, इन्हें भी डाल देंगे। और हरा धनिया हमने बारीक कट कर लिया है, इसे भी मिक्स करेंगे। और हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे चाट मसाला, एक छोटा चम्मच अमचूर पाउडर। और कटलेट क्रिस्पी बने इसके लिए हम दो चम्मच चावल का आटा इसमें ऐड करेंगे। और आधा छोटा चम्मच इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और स्वादानुसार डालेंगे नमक। और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से। इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से कटलेट आसानी से हम बना पाएंगे। आप अपनी मनपसंद का कोई भी शेप कटलेट को दे सकते हैं। इस तरह से भी बना सकते हैं या फिर गोल शेप में भी बना सकते हैं, आलू टिक्की के जैसा।
इस तरह से। और इसमें हमें चीज़ स्टफिंग करना है तो बीच में थोड़ी सी जगह बना लेंगे और छोटा सा चीज़ क्यूब लेंगे और इसके अंदर स्टफिंग कर देंगे। अंदर से चीज़ मेल्ट हो जाएगी। कटलेट का टेस्ट बहुत ही अच्छा बनेगा और चीज़ बच्चों को बहुत पसंद भी होती है। इस तरह से हम सारे कटलेट बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमने सारे कटलेट बनाकर तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। और ये मैंने पाँच छः ब्रेड से ब्रेड क्रम्स तैयार कर लिए हैं, जिनसे हम कोटिंग करेंगे। और साथ में लिया है दो चम्मच चावल का आटा और इसका घोल बना लेंगे। अगर चावल का आटा नहीं है तो आप कॉर्नफ्लोर या फिर मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घोल तैयार हो गया है। अब हम इस तरह से एक एक कटलेट को कोटिंग कर देंगे। चावल के आटे में अच्छे से कटलेट को कोट करेंगे और उसके बाद उस, उसमें हम ब्रेड क्रम्स अप्लाई कर देंगे। इस तरह से हम सारे कटलेट को तैयार कर लेंगे। हमने इस तरह से सारे कटलेट को तैयार कर लिया है। इन्हें आप ऑयल में डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। हम बनाने वाले हैं Microwave में। slimfry function में हम इसे बनाएंगे बेस कटलेट के ऑप्शन में। slimfry function select करेंगे। पहले हम हाई रैक रखेंगे और उसके ऊपर ये तवा रख देंगे कटलेट वाला। slimfry प्रेस करेंगे then one and to पे कटलेट का ऑप्शन है, हम उसे सेलेक्ट करेंगे और स्टार्ट करेंगे। Microwave ट्वेंटी मिनट्स का टाइम यहाँ पर ले रहा है। पाँच मिनट के बाद हम कटलेट को बाहर निकालेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल प्रेस कर देंगे, जिससे कटलेट खाने में भी टेस्टी लगेंगे और ब्राउन इफेक्ट भी काफ़ी अच्छा आ जाएगा। बहुत कम ऑयल में हम ये कटलेट बना रहे हैं। हम इन्हें slimfry कर रहे हैं। बहुत ही कम ऑयल में कटलेट डीप फ्राई के जैसे बनकर तैयार हो जाएंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी और साथ में हेल्दी भी। इस तरह से हम सारे कटलेट के ऊपर थोड़ा-थोड़ा ऑयल ब्रश कर देंगे। इससे हम एक्स्ट्रा ऑयल कंज्यूम करने से भी बच जाएंगे। और फिर से इन्हें Microwave में रख देंगे। और आप देख सकते हैं कटलेट अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत अच्छे से ब्राउन इफेक्ट आ गया है कटलेट के ऊपर, एकदम क्रंची।
और दोनों तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं बहुत कम ऑयल में। और आप देख सकते हैं ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट एकदम परफेक्ट कटलेट बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें हम हरी चटनी और सॉस के साथ सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये आसान सी रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए eat healthy, stay healthy, take care and bye bye.